बात की जाए यहाँ से अगर एडिबल oil पैक की, तो एडिबल oil पैक में देख रहे हैं कि हम रिफाइंड सोयाबीन का दिसंबर वायदा 1201 पर ट्रेड करता नज़र आ रहा है। देख रहे हैं कि रिफाइंड सोया तेल का जो बाज़ार है पहले के मुकाबले टूटता नज़र आ रहा है। हालांकि शादी सीज़न की मांग है, लेकिन जो आयात है सरकार वो भी ठीक ठाक ही कर रही है। और आपको बता दें कि नवंबर 2021 में अक्टूबर 2021 के मुकाबले जो आयात है खाद्य तेलों का वो लगभग डबल होता नज़र आया है सोयाबीन का, जिसकी वजह से सोयाबीन का वायदा बाज़ार उठ नहीं पा रहा है। हालांकि शादी सीज़न के चलते इसकी जो कंजप्शन है, जो घरेलू डिमांड है भारत की, वो बढ़ती नज़र आई है, लेकिन हाल फिलहाल में ऐसा कोई उछाल रिफाइंड सोयाबीन के अंदर बनता नज़र नहीं आ रहा है जो कि रिफाइंड सोया तेल की कीमतों को आगे तेज़ी की ओर लेके जाए। जानकारों के अनुसार रिफाइंड सोयाबीन का वायदा बाज़ार 1160 से लेकर 1220 के एक सीमित दायरे में ट्रेड करता नज़र आ सकता है। ना ही ज़्यादा गिरावट रहेगी तो ज़्यादा तेज़ी भी नहीं बनेगी, सीमित दायरे में रहेगा, हल्का फुल्का कारोबार, उठापटक वाला माहौल ऐसी देखने को मिलता रहेगा। इसी के साथ साथ बात करें यहाँ से अगर सोयाबीन की, तो सोयाबीन का दिसंबर वादा देख रहे हैं कि पैंसठ सौ अड़तीस पर ट्रेड करता नज़र आ रहा है, मामूली सी बढ़त है, पैंसठ सौ छियासी का ही लगा चुका है। देख रहे हैं कि सोयाबीन का दिसंबर वायदा पैंसठ सौ के लेवल्स पर ट्रेड करता नज़र आ रहा है। आपको बता दें कि सोयाबीन में हमने बीच में अड़सठ सौ के भी लेवल्स आते देखे थे, बीते कारोबारी हफ्ते की बात करूं तो अगर तो अड़सठ सौ के लेवल्स आते देखे थे, फिर वहां से मुनाफा वसूली बनी थी जो कि कीमतों को नीचे में बासठ सौ तक लेके गई थी, और फिर उसके बाद हम देख रहे हैं कि अब सोयाबीन में पैंसठ सौ के लेवल्स देखने को मिल रहे हैं। आपको बता दें कि वायदा में हो सकता है कि सोयाबीन आने वाले दिनों में हल्की हल्की फुल्की कुछ गिरावट दिखलाती नज़र आ जाए। और बात करें अगर हाजिर की, तो हाजिर में भी देख रहे हैं कि जो किसान लगभग तीन महीने से ज़्यादा तक सोयाबीन में जो स्टॉक करके चल रहे थे, अब वो धीरे-धीरे अपना माल निकालना शुरू कर चुके हैं कि जो सोयाबीन किसान है अब वो धीरे-धीरे मंडियों में सोयाबीन की बिकवाली करने लगे हैं। किसानों ने जो अपनी सोयाबीन स्टॉक करी थी उसकी वजह से उन्हें जो दाम था वो दो हज़ार रुपये पहले के मुकाबले बढ़कर मिला था, लेकिन अब किसानों में डर है कि कहीं सोया खली का आयात ना हो जाए और उनकी सोयाबीन के दाम ना घट जाए। हालांकि सरकार इस पर साफ कर चुकी है कि सरकार अभी सोया खली का आयात नहीं कर रही है। पोल्ट्री की मांग को रद्द कर दिया गया था, क्योंकि इससे पहले हमने देखा था कि जो सोयाबीन किसान थे सोया खली के आयात होने की वजह से काफ़ी चोट खा चुके थे। वहीं सरकार का और सूत्रों का ये भी कहना है कि जब घरेलू उत्पादन ही अच्छा बताया जा रहा है सोपा द्वारा कि पहले के मुकाबले लगभग 14 से 15 फीसदी उत्पादन ज़्यादा रह सकता है सोपा के सर्वे के मुताबिक। तो आयात करके क्या फ़ायदा, अगर इनकम बढ़ानी है तो अपने ही घरेलू किसानों की क्यों ना बढ़ाई जाए और घरेलू किसानों से ही क्यों ना खरीद की जाए और आयात करके क्यों समय और पैसा और विदेशी मुद्रा खर्च की जाए। इसकी वजह से सरकार ने सोया खली का आयात नहीं किया है। और लेकिन सोयाबीन किसानों में तब भी डर है कि आगे का किसी को नहीं पता, लॉकडाउन लगे या ना लगे और सोया खली का आयात करना पड़ जाए या ना करे सरकार, जिसकी वजह से जो सोयाबीन किसान हैं धीरे-धीरे अब मंडियों में अपनी सोयाबीन बेचने लगे हैं। और इससे पहले भी हमने देखा था कि जब भी सोयाबीन की कीमतें उठी थी, मंडियों में जो आवकें थी उनका दबाव बन गया था, आवकों का प्रेशर बनता नज़र आया था, जिसकी वजह से कीमतों में दबाव आया था। और वही हम देख रहे हैं कि आवकें मंडियों में अब कुछ बढ़ोतरी देखने को मिली है सोयाबीन की आवकों में मंडियों के अंदर, जिसकी वजह से जो दाम है अब वो धीरे-धीरे कहीं ना कहीं घटते नज़र आ रहे हैं। महाराष्ट्र की मंडियों में सोयाबीन की जो कीमतें हैं वो पहले के मुकाबले काफ़ी घटती नज़र आई है। लगभग दो हज़ार रुपये क्विंटल तक दाम घटते नज़र आए हैं सोयाबीन की आवक बढ़ने से। तो सोयाबीन किसान खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आगे सोयाबीन की कीमतें क्या रह, रहेंगी अगर ऐसी मंडियों में आवकों का दबाव बनता नज़र आता रहा तो। और दूसरी ओमिक्रॉन से रिलेटेड जानकारी देना चाहूँगा कि अभी ओमिक्रॉन का जो असर है ऐसा हाल फिलहाल में कोई देखने को नहीं मिला है कि लॉकडाउन वाली परिस्थिति बनती नज़र आए या फिर जो व्यापार है वो ठप होते नज़र आए या फिर मौत के मामले काफ़ी ज़्यादा आए अभी, जैसा डेल्टा वेरिएंट में हमने देखा था। हालांकि ओमिक्रॉन का खतरनाक ज़्यादा बताया जा रहा है, लेकिन अभी तक ऐसा कोई फैक्टर देखने को नहीं मिला है ओमिक्रॉन का या इम्पैक्ट देखने को नहीं मिला, असर नहीं है अभी तक, जिसकी वजह से जो कंपनियां हैं, बाज़ार हैं, चाहे share bazaar हो, कमोडिटी बाज़ार हो, हाजिर बाज़ार हो, वो अपने चरणबद्ध तरीके से निरंतर अभी जारी हैं, जैसे वो अपने शेड्यूल के हिसाब से चलते हैं। तो जो किसान हैं जो सोयाबीन का स्टॉक करके रख रहे थे, अब वो धीरे-धीरे मंडियों में ला रहे हैं और अपनी सोयाबीन की उपज की बिकवाली कर रहे हैं। जानकारों के अनुसार सोयाबीन का दाम जनवरी तक, जनवरी के मध्य तक या जनवरी के अंत तक सात हज़ार जाता हुआ नज़र आ सकता है। ये मैं वायदा बाज़ार की बात कर रहा हूँ कि वायदा बाज़ार में सोयाबीन जनवरी के अंत तक सात हज़ार तक का लेवल्स दिखाती नज़र आ सकती है, ऐसा भी जानकारों का मानना है। लेकिन सात हज़ार से ज़्यादा का लेवल दिख जाए अभी इस पर ना ही सूत्रों ने और ना ही जानकार ने अभी तक ऐसा कोई स्टेटमेंट नहीं दिया है। अगर ऐसी भी कोई खबरें निकल के सामने आती हैं तो वो भी आप सबके साथ साझा ज़रूर की जाएगी।